दोस्तों, कुछ हमारे सब्सक्राइबर ने हमसे सवाल किया था कि सर frame structure जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कॉलम बीम आजकल देकर अब मकान को बनाया जाता है, तो हम तो ये डिज़ाइन के हिसाब से दो मंजिल, तीन मंजिल, चार मंजिल या जितना हमारा डिज़ाइन है उस हिसाब से हम बना लेते हैं। लेकिन बहुत लोगों ने हमें सवाल किया था कि सर हमारे पास उतना पैसा नहीं है, मैं frame structure नहीं बना सकता हूँ, तो लोड बियरिंग स्ट्रक्चर बनाना चाहता हूँ, यानी कि बिना कॉलम और बीम का मैं मकान बनाना चाहता हूँ। लेकिन सबसे बड़ा उनके अंदर डाउट ये रहता है कि हम कितने मंजिल उस बिना कॉलम और बीम के मकान को ले जा सकते हैं, कितना मंजिल बना सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूँ कि जो ये लोड बियरिंग मकान यानी बिना कॉलम और बीम का जो मकान हम बनाते हैं, तो उसमें हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है और हम कितना बना सकते हैं। तो आपको बता दूँ कि देखिए, बनाने को तो हम दो से तीन मंजिल तक बना सकते हैं, लेकिन जो सेफ चीज़ होता है, मतलब कि बोला जाता है ना कि कोई भी जैसे कि अर्थक्वेक अगर आ जाता है या और भी कोई लेटरल फोर्स पड़ जाता है, तो जितना में हमारा मकान वहाँ से गिरने का चांस ना रहे, कि दीवारों में क्रैक आने का चांस ना रहे, तो उस हिसाब से देखा जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम दो मंजिल तक ही लोड बियरिंग मकान बनाएँ, जिसमें कि कॉलम बीम नहीं होता है। कॉलम बीम अगर आप नीचे से दे रहे हैं, हैवी फुटिंग दे रहे हैं, तो फिर आराम से आप उस वैसे मकान को तीन से चार मंजिल तक बना सकते हैं। लेकिन अगर आप लोड बियरिंग बना रहे हैं तो लोड बियरिंग में सबसे पहले क्या करना है कि फुटिंग देखिए, फुटिंग के लिए हमें क्या करना है कि जो हम नीचे ज़मीन से, जहाँ पे मेरा ग्राउंड है, ज़मीन है, ग्राउंड लेवल है, जिसको हम प्लिंथ लेवल भी बोलते हैं, वहाँ से आपको तीन से चार फीट तक अपना दीवार तो सारा उठाना पड़ता है। जहाँ जहाँ पे आपका दीवार आएगा सब नौ इंच की दीवार उठेगी। और फिर उसके बाद जितनी भी दीवार, वहाँ आपको करना क्या चाहिए कि जब आप प्लिंथ लेवल पे आ जाएं, ग्राउंड लेवल पे, तो आपको प्लिंथ बीम उसमें डाल देना चाहिए। बीम ज़रूर आपको प्रोवाइड करना चाहिए, चाहे आप कॉलम उसमें दे या नहीं दे। बीम देने से क्या हो जाएगा कि आपका पूरा घर बंद जाता है, फिर उसी बीम पे आपका जितना भी घर का दीवार है सब दीवार आएगी। तो बीम आपको देना है प्लिंथ बीम। फिर जितनी भी दीवार दें आप पहले मंजिल का, वो नौ नौ इंच का आपको दीवार बनानी है, कितना ऊपर तक, जहाँ तक आपको छत डालना है। और सबसे एक और बेहतरीन चीज़ ये रहेगा कि आप ज़्यादा नहीं तो कम से कम चार इंची बाई चार इंची का या चार इंच बाई नौ इंच का आप जो बीम दिया जाता है खिड़की और अपना दरवाजे के लेवल पे, लिंटल लेवल पे, तो वहाँ पे अगर आप दे देंगे तो क्या होगा कि दीवार को सपोर्ट मिल जाएगा। जैसे कि आप मान लीजिए छः सात फीट आप दीवार उठा लेते हैं, फिर उसके ऊपर आप वो बीम डाल दीजिए। बीम डालने के बाद फिर तीन फीट चार फीट यानी दस फीट अगर आप हाइट रख रहे हैं तो तीन फीट और ग्यारह फीट हाइट रख रहे हैं तो चार फीट, उतना आपको फिर नौ इंच का दीवार उठाना है। फिर उसके ऊपर से आप छत ढल, छत की ढलाई कर दें, तो उसमें क्या होगा कि जो बीच में एक बीम दे देंगे उससे आपकी पूरी दीवारें और घर आपस में बन जाएगी। तो इस तरीके से पहला आप ग्राउंड फ्लोर बना लें, फिर उसके ऊपर दूसरा मंजिल जो बनाएं उसमें आप करें क्या कि आउटर आउटर साइड की जितनी दीवारें हैं सब नौ इंच की कर दें और अंदर की जो दीवार है वो सर सारी की जितनी दीवार है वो आप चार इंच की कर दें, यानी मेन मेन दीवार आप नौ इंच का कर लें और अंदर की दीवार चार इंच की कर दें, जिससे क्या होगा कि बहुत कम जो है वो लोड बहुत कम हो जाएगा नीचे ग्राउंड फ्लोर की दीवारों पर। तो इस तरीके से आप आराम से दो दो मंजिल बना सकते हैं। तो ऐसे मकानों को बनाने में आपको ध्यान यही रखना है कि आपको सबसे पहले नीचे प्लिंथ बीम जरूर देना है, फिर उसके बाद दीवारों के बीच में सेंटर पे छः फीट सात फीट पे जहाँ पे खिड़की और बीम दरवाज़ा है उसके ऊपर आप एक बीम प्रोवाइड कर दें ताकि घर बन जाए, फिर आप छत कर लें। फिर दूसरे जब मकान बनाए दूसरा फ्लोर तो उसमें भी आपको सेम यही काम करना है।